नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की दिल दहलाने वाली खबर सामने आ रही है। सेना के जवान और उसकी पत्नी की सड़क हादसे में दर्दनाक मौत हो गई है। स्कूल बस और कार में इतनी तेज टक्कर हुई कि दोनों कार में 1 घंटे तक फंसे रहे। किसी तरह बोनट तोड़कर दोनों को निकाला गया। हॉस्पिटल लेकर पहुंचे तो डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। फरवरी में दोनों की शादी हुई थी। CSD canteen में खरीदारी करने जा रहे थे, तभी रास्ते में यह दुर्घटना हो गई। मामला अलवर का है। घटना निमराना थाना क्षेत्र के बहरोड़ कुंड मार्ग के पास बिगाना गांव की है। बुधवार दोपहर 2 बजे सेंट्रल एकेडमी सीनियर सेकेंडरी की स्कूल की बस और SUV के सामने भिड़ंत हो गई। इसमें कार के परखच्चे उठ गए। कार सवार दंपति मड़ान थाना क्षेत्र के नानकवास के रहने वाले थे। अजय यादव 22 वर्षीय, उसकी पत्नी सोनम 21 वर्षीय अलवर के बहरोड़ CSD canteen में शॉपिंग करने जा रहे थे। इसी दौरान सामने से आ रही स्कूल बस ने टक्कर मार दी। बस दीवार तोड़कर पास में बने एक मकान में जा घुसी। हादसे के बाद पति पत्नी कार में फंस गए थे, जिन्हें स्थानीय लोगों ने किसी तरह बाहर निकाला। हादसे के बाद घायल अवस्था में उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने अजय को मृत घोषित कर दिया। सोनम की हालत गंभीर होने पर उसे रिफर कर दिया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मृत्यु हो गई। 20 बच्चों से भरी बस को ड्राइवर मुरारी यादव 55 वर्षीय छोड़कर फरार हो गए हैं। वह माजरी गांव का रहने वाला है। बस ड्राइवर और बच्चों को कोई चोट नहीं आई है। स्कूल की छुट्टी के बाद बहरोड़ में गांडला गांव में बच्चों को छोड़ने जा रहा था। निमराना थाना अधिकारी प्रेम प्रकाश ने बताया कि अजय ने 2019 में सेना ज्वाइन की थी। वर्तमान में जम्मू कश्मीर में 21 कुमाऊं यूनिट में सिपाही पद पर तैनात थे। 25 फरवरी 2022 में माजरा निवासी सोनम से उनकी शादी हुई थी। वह अपने घर के इकलौते बेटे थे। शादी के बाद दूसरी बार छुट्टी पर गांव आया था। अजय के पिता पवन कुमार भी इसी यूनिट में सूबेदार के पद पर तैनात थे। सोनम के पिता BSF में इंस्पेक्टर के पद पर तैनात है। तो दोस्तों, मैं भगवान से यही दुआ करता हूं कि इस हादसे में अपनी जान गंवाने वाले वीर जवान की आत्मा को भगवान शांति दे, साथ ही इस मुश्किल घड़ी में उनके परिवार को दुख सहने की क्षमता दे। जब तक सूरज चांद रहेंगे तब तक वीर बलिदानी आपका नाम रहेगा। सैनिक की मौत पर परिवार को दुख कम और गर्व ज्यादा होता है। ऐसे सपूतों को जन्म देकर मां का कोख भी धन्य हो जाता है, जिसकी वजह से सारा जहां चैन से सोता है। आओ कसम खाएं उन वीरों की, उन बलिदानियों की कि हम हर पल एक सच्चे भारतीय बनकर अपना फर्ज निभाएंगे। जरूरत पड़ी तो लहू का एक एक कतरा देकर इस धरती मां का कर्ज चुकाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को अनदेखा ना करें। देश के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान देने वाले उन वीर बलिदानियों के लिए इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपसे फिर मुलाकात होगी किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।